एक ओमलेट हम अकसर बनाया करते हैं लेकिन थोरे से चेंजर के साथ आप उसे और भी ज्यादा टेम्टिंग और हेल्दी बना सकते हैं अज हम बनायेंगे एक चीज ओमलेट जिसमें काफी सारी सबजों का इस्तमाल करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आसानी से सिखा लेते हैं तो बहुत ही हेल्दी और अच्छा उप्चन है ब्रेकफास्ट के लिए आप इसे स्लैक्स में भी सर्व कर सकते हैं तो रेसिपी को पूरा जरूर देखिए का और पसंद आए तो प्लीस लाइक करना बिल्कुल न भूले इसके लिए मैंने चार अंडे लिये हैं दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ तो उसी के कॉटिंग बागी सारे इंगिडेंस मैजर की हैं अंडो को तोर के हमें एक मिक्सिंग बॉल में एट कर देंगे और उसे अच्छी तरह से हमें विस्क कर लेना है आप चाहें तो फोक से भी ये काम कर सकते हैं इसे तब तक मिलाइए जब तक की एग यॉक पूरी तरह से मिलना जाए तो रalthry आपको आधे मिन्मिन गाई एसे मिलने में तो यहां पर देखिए जी तरह से miX कर लिया है मैंने तो जैसे ये मिल जाए उसके बाद हम इसमें बागी की चीज़े आट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हम डालेंगे इसमें 2 टेबल स्पून के लगबग दूद दूद डालें से ओमलेट काफी फलब भी बनते हैं और सॉप्ट बनते हैं तो ज़रूर एट कीजेगा अब डालेंगे ब्लैक पेपर पॉडर एक चोटाई चोटी चममच की लगबग इसके साथ यहाँ पर नमक एट कर देंगे नमक थुरा ध्यान से डालिएगा क्योंकि चीज में भी नमक होता है और हम इसे बटर में बना रहे हैं जो की सॉल्टेड है तो उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे नमक एट कीजेए मिला लेंगे सबको अब बारियात यह सबजीओं को एट करने की तो यहाँ पे मैंने बारेक कटवा गाजर शिम्ला मिर्च और प्याज लिया है आप चाहे तो इसमें बारीक कटवा टमाटर और मश्रूम भी एट कर सकते हैं एक के मिक्षर में एड कर देंगे और इससे पे आप जाहें तो इसमें बारी कटीवी दन्या की पत्ती हरी मिर्च भी एड कर सकते हैं तो काफी सारे वारियर्शन साशीं कर सकते हैं सब को मिला लेंगे अची तरह से और यहां पर आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूं तो चमच के लगपक बटर आप इसे देल में भी बना सकते हैं तब भी ये बहुत टेस्टी बनेंगे बटर को हलका सा मेल्ट कर लीजिए पूरी तरह से नहीं नहीं तो वो जलने लगता है और मिक्चर पोर करने से पहले उसे एक वार इस तरह से जरूर मिला लीजिए नहीं तो ब्लैक पेपर पॉर्डर नीचे में बैठ जाता है तो यहाँ पे इसे हम ढाल देंगे पैन में और इसे लगपक 10 सकेंड तक पकने दीजिए अब यहाँ पे हम स्पेचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे तो पीछे जो स्पेच बनेगा उसमें फिर से एक मिस जड़ा जाता है तो इस प्रोसेस को करने से आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनती है और इस तरह ओमलेट बनाने से वो काफी थिक बनती है तो यह बहुत अच्छा टिप है आप इसे फॉलो कर सकते हैं कुछ दिर के बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे यह देखें और आप बीच में देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स बन रही है यह देखें और जहाँ जहाँ स्पेस से वहाँ पर एग मिक्सचर इस तरह से आ जाती है तो लगभग आदी मिनट के बाद आप देखेंगे कि यह नीचे से सेट हो जाएगा तब आप इस प्रॉसेस को करना बन कर दीजे और जो लेयर्स बनती है उसे इवनली स्प्रेट कर दीजे तो लगभग एक मिनट के बाद यहाँ पर देखेंगे अब जो हम स्पेस बना रहे हैं उसमें एग मिक्सचर नहीं आ रहा है यानि कि वो नीचे से सेट हो जुगा है तो अब इस प्रॉसेस को हम नहीं करेंगे अब इसे पकने देते हैं तो लगभग आदे मिनट के बाद यहाँ पर नीचे समेने चेक कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आया है और यह पक चुका है अब हम इसे फ्लिप करेंगे तो यहाँ साइट्स को थोड़ा सा लग कर लेते हैं और यह देखें अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी इसे फ्लिप कर सकते हैं लेकिन यह प्रॉसेस मुझे ज्यादा अच्छा लगता है तो एक प्लेट रखने के बाद मैंने उसे फ्लिप किया अब वापस से पैन में अट कर दूँगी तो थोड़ा सा यह हेवी हो जाता है तो इसके लिए स्पैचुला से तूटने का ड़रत है तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रॉसेस इस्तमाल किया है अगर आप स्पैचुला से फिलिप करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए अब वापस चीज से पैन में रख देते हैं इस तरह से यहां पर इसमें चीज स्प्रेट करेंगे तो इसके लिए यहां पर मैंने मौजरेला चीज लिए आप कोई भी प्रॉसेस चीज इसमें इसमें सकते आप चाहें तो चीज स्लाइस भी इसमें अट कर सकते है या फिर इस तरह से बिलता है उसे गरेट कर लिजें और फिर मत इसमें जए करेंगे तो यहां पर एक साइड़िक आप से स्प्रेट कर देंगे क्यो्कि हम ऊसे फिर से फिलिप करना है तो यहां पर देखिए लगबग एक चोधाई कप चीज लिए मैंने और अब हम इसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से और आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितनी अच्छी है अब लगबग आदे मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे एक साइट पकने देंगे और फिर से फ्लिप करेंगे तो यहां पर देखिए आदे मिनट हो चुका है तो अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं और यहां पर देखिए कितना च्छा कलर आया है तो लगबग आदे मिनट के लिए दूसरी साइड भी पका लेंगे तो यहाँ पर आदम ने ठोच चुका है तो गैस का फ्लेम आफ कर दिया है मैंने अब इसे करमा गरम सर्व कर लेते हैं तो यह आप टेक्शर देख सकते हैं यहाँ पर अब इसे मैं काट की दिखाती हूँ तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि अंदर से चीज मेल्ट हुआ है की नई तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से चीज मेल्ट हो चुका है कितना कलरफुल लग रहा है और मैं आपको नजदीक से इसका टेक्शर दिखाती हूँ तो यह देखिए चीज कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हुआ है इसमें तो यहाँ पर आप आप ओमलेट की थिकनेस देख सकते हैं अंदर में इसकी लेर्स आप नोटिस कर सकते हैं अगर अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए ज्यादा ज्यादा शेयर करना मत भूलिए मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल उत भूलिए तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे ब्लेस्ट एं थैंक्यो फो आची